देखिए फ्रेंड्स, आज के टॉपिक में जो बात करेंगे, टॉपिक है हमारा शब्द भंडार शब्दार्थ, यानी कि जो इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये शब्द भंडार शब्दार्थ से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं टॉपिक है, तो इसमें किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैं यहाँ पर कराने वाला हूँ। और ये आपका JuniorAssistant हो या कोई भी UPSSSC का एग्जाम्स हो, सभी में अधिकतर पूछे जाते हैं। तो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना, पिछली क्लास नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके देख सकते हैं। ठीक है, देखिए पहला क्वेश्चन है आज का, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर कहा है आलोचकों के अनुरूप हमें अपनी रचना में परिवर्तन करना होगा। तो इस वाक्य में किसी एक शब्द का संदर्भ का भाव की दृष्टि से उपयुक्त प्रयोग नहीं हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर बताना है कि कौन सा इस वाक्य में यानी कि शब्द जो है, या तो कौन सा आलोचक या अनुरूप या परिवर्तन या रचना, किसका प्रयोग सही प्रकार से नहीं हुआ है। ठीक है, देखिए यहाँ पर अगर बात करें आलोचकों के अनुरूप, ठीक है, तो यहाँ पर जो अनुरूप आया है तो यहाँ पर अनुरूप नहीं आना चाहिए था। ठीक है, यानी कि अनुरूप का सही रूप से यहाँ पर प्रयोग नहीं हुआ है। ठीक है, भाव की दृष्टि से, तो यहाँ पर अनुरूप के स्थान पर जो आना चाहिए था आलोचकों के अनुसार। ठीक है, क्या आना चाहिए था? आलोचकों के अनुसार हमें अपनी रचना में परिवर्तन करना होगा। तो यहाँ पर ये आपका गलत आया है अनुरूप, यहाँ पर अनुसार आना चाहिए था। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो इस प्रकार भी क्वेश्चन पूछ लेता है, हमें इनको भी ध्यानपूर्वक करना होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उसका सही विकल्प का चयन करें जो रेखांकित शब्द के लिए उचित विकल्प है। तो यहाँ पर बताना है पिता ने बेटी की शादी में, देखिए यहाँ पर क्या हमारा वाक्य है, पिता ने बेटी की शादी में किसी भी प्रकार की कमी न होने दी। तो यहाँ पर बताना है कौन सा इसमें गलत है। ठीक है, देखिए यहाँ पे अगर बात करें पिता ने बेटी की शादी में किसी भी प्रकार की कमी नहीं होने दी, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर कमी की जगह यानी कि तो यहाँ पर जो कमी आया है, ठीक है, अगर ऑप्शन के अनुसार देखें हास हस्त हास पूर्ति, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए था, तो यहाँ पर आपका कमी ना आकर के, ठीक है, यहाँ पर कमी के स्थान पर हार्स आना चाहिए था। ठीक है, क्या आना चाहिए था, हास न होने दी। ठीक है, तो यहाँ पर ये आपका आता हास, तो इस चीज़ को भी ध्यान रखना है, ये भी आपके पूछ लेता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उसका सही विकल्प का चयन करें जो रेखांकित शब्द के लिए उचित विकल्प है। तो यहाँ पर बताना है बूढ़े माता पिता का एकमात्र सहारा उनका बेटा ही था। तो यहाँ पर जो सहारा है, यहाँ पे ये क्या है, देखिए सहारे की अगर बात करूँ यहाँ पर तो सहारा क्या है, तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर अगर सहारे की बात की जाए तो सहारे की जगह अगर ऑप्शन के अनुसार देखें तो यहाँ पर आपका अवलंब उनका बेटा ही था। ठीक है, यहाँ पर क्या आना चाहिए था, अवलंब उनका बेटा ही था। अवलंब का मतलब क्या होता है, देखिए अवलंब का अर्थ होता है यानी कि शीघ्र। ठीक है, तो अवलंब का अर्थ क्या होता है, शीघ्र। तो अवलंब का अर्थ होता है शीघ्र और विलंब रहित, यानी कि अगर यहाँ पे अमूल का अर्थ की बात करें तो अमूल का जो अर्थ होता है वो होता है अनमोल। ठीक है, क्या होता है, अनमोल। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बीस का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पुलिस ने मेहमानों से किसी में से ही एक व्यक्ति को पकड़ा और उस पर चोरी का इल्ज़ाम क्या लगाया, यहाँ पर बताना है, यानी कि दोषारोपण दोष यानी कि क्या लगाया। तो यहाँ पर जो लगाया यानी कि पुलिस क्या लगाती है, किसी पर भी अभियोग लगाती है। ठीक है, क्या लगाती है, अभियोग लगाती है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आएगा आपका ऑप्शन नंबर बी सी इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि पुलिस ने मेहमानों में से एक व्यक्ति को पकड़ा और उस पर चोरी का अभियोग लगाया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। संदेह संदेह में संदेह का अर्थ जहां मन में कुछ होने की आशंका होना वहीं संशय का अर्थ है। ठीक है, तो संदेह का अर्थ है जहां मन में कुछ संशय होना। ठीक है, तो संशय मतलब मन में कुछ आशंका होना, तो संशय का अर्थ यहाँ पर हमें बताना है। ठीक है, देखिए संशय का जो अर्थ होता है वो होता है वास्तविकता की अनिश्चय की स्थिति में। ठीक है, कायम होता है वास्तविकता, वास्तविकता के लिए अनिश्चय की स्थिति में, यानी कि वहाँ पर संशय बना हुआ है कि वो चीज़ है या नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जहाँ प्रलाप का आशय दुखी, यानी कि प्रलाप का आशय क्या होता है, दुखी होता है या क्रोधित होकर व्यर्थ की बातें बोलना होता है, तो वहीं विलाप से क्या आशय है। ठीक है, तो विलाप का अर्थ होता है यानी कि रो रो कर अपना दुख कहते जाना। ठीक है, क्या होता है, रो रो कर अपना दुख कहते जाना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी वस्तु को व्यवहार में लाना, ठीक है, किसी वस्तु को व्यवहार में लाना, इसका आशय किस शब्द से है? ठीक है, तो इसका आशय की बात करें, देखिए किसी वस्तु को व्यवहार में लाना यानी कि वो वस्तु क्या होगी, उपयोग। ठीक है, तो क्या करेंगे, उस वस्तु का हम उपयोग करेंगे। ठीक है, और सदुपयोग क्या होता है? देखिए सदुपयोग की बात करूं, किसी वस्तु का उचित उपयोग। ठीक है, किसी वस्तु का उचित उपयोग, तो वहाँ पर बोलते हैं उसे सदुपयोग। किसी वस्तु का, किसी वस्तु का उचित उपयोग, उचित उपयोग। ठीक है, तो उसे बोलते हैं सदुपयोग। और अनुपयोग क्या होता है? अनुपयोग की बात करें तो किसी सिद्धांत या अनुशासन का व्यवहारिक प्रयोग। अगर प्रयोग की बात करें तो किसी वस्तु का उपयोगिता की दृष्टि से की गई जांच। ठीक है, तो इनको भी नोट कर लेना जो मैंने बताया आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कोई नहीं टाल सकता, यानी कि यहाँ पर बताना है कोई नहीं टाल सकता, तो यहाँ पर क्या आएगा? देखिए यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर लिखा हुआ है नियत, नियति, नमित, निमत्ति। तो यहाँ पर जो आएगा ऑप्शन नंबर बी के अनुसार, यानी कि नियति को कोई नहीं टाल सकता। ठीक है, तो नियति को कोई नहीं टाल सकता जो आपका वाक्य बनेगा, यानी कि नियति को कोई नहीं टाल सकता, तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा इसके अनुसार बी आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अपने के लिए लड़ना धर्म है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आएगा, अपने के लिए लड़ना धर्म है, तो यहाँ पर जो आएगा देखिए अपने स्वात्म के लिए लड़ना, ठीक है, अपने स्वत्व के लिए लड़ना धर्म है, तो यहाँ पर आएगा आपका स्वत्व, तो स्वत्व यानी कि स्वत्व, अपने स्वत्व के लिए धरना धर्म है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अध्याहार, अध्याहार का अर्थ है, तो अध्याहार का जो अर्थ होता है, तो अध्याहार का की अगर अर्थ की बात करें, यानी कि अध्याहार का अर्थ होता है वाक्य में कर्ता और कर्म का जुड़ जाना। ठीक है, तो वाक्य में कर्ता और कर्म का जुड़ जाना। देखिए तो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन हैं सारे मोस्ट हैं, इनको नोट करते चलना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ऋतु का अर्थ क्या होता है? तो यहाँ पर अगर बात करें ऋतु का, तो ऋतु का जो अर्थ होता है, ठीक है, तो इसका होता है सत्य। क्या होता है? सत्य होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ऋतु का अर्थ होता है सत्य, तो इस चीज़ को भी यहाँ पर नोट कर लेना।
अगला क्वेश्चन है, तक्षक का भिन्नार्थ शब्द है। तो तक्षक का भिन्नार्थ शब्द है, देखिए तक्षक का भिन्नार्थ शब्द जो है, अगर यहाँ पे बात करें तो तक्षक का आशय, यहाँ पे तक्षक की अगर बात, तक्षक का क्या क्या होता है, तक्षक का आशय बढ़ई सूत्रधार विश्वकर्मा से है, जबकि शिलांश इन तीनों से भिन्न वाला शब्द है। ठीक है, तक्षक की अगर बात करूँ बढ़ई सूत्रधार विश्वकर्मा से है, ठीक है, लेकिन इनसे भिन्न बताना है तो शिलांश यहाँ पर आपका भिन्न है। ठीक है, इन तीनों से भिन्न कौन सा है आपका? शिलांश। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, भाव का भिन्नार्थ है। तो भाव का भिन्नार्थ बताना है यहाँ पर। देखिए भाव का आपका अगर बात करूँ यहाँ पर विचार, ठीक है, तो भाव का विचार दर अभिप्राय, ठीक है, तो भाव का आशय दर विचार अभिप्राय है। जबकि यहाँ पे अगर बात करूँ भवन की, तो भवन यहाँ पर आपका भिन्न अर्थ वाला शब्द है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आज के वैज्ञानिक नए नए, तो यहाँ पर बताना है द्वारा हमारे जीवन में सुखमय बना रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बताना है क्या आने वाला है। देखिए यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर तो यहाँ पर क्या आएगा, देखिए आज के जो वैज्ञानिक है अगर उनकी बात की जाए तो आज के वैज्ञानिक नए नए आविष्कारों द्वारा हमारे जीवन को सुखमय बना रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा आविष्कारों, इसका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि यदि इस रोग का आरंभ में ही काबू न किया गया होता हो गया हो तो यह हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर बताना है हमें क्या आएगा। देखिए यहाँ पर अगर बात करें यदि इस रोग का आरंभ में ही काबू न किया गया हो तो संक्रामक हो सकता है। ठीक है, क्या हो सकता है? संक्रामक हो सकता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अभ्यंतर का सही अर्थ है। तो अभ्यंतर का सही अर्थ क्या होता है? देखिए अभ्यंतर का सही जो अर्थ होता है यानी कि वो होता है किसी वस्तु का भीतरी भाग। ठीक है, किसी वस्तु का भीतरी भाग अभ्यंतर का सही अर्थ होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, रसाल का शब्द का अर्थ है। तो रसाल शब्द का अर्थ की अगर बात करें रसाल की, तो रसाल जो है आम का पर्यायवाची है। ठीक है, ये किसका है? आम का पर्यायवाची। तो यहाँ पर आम का पर्यायवाची है रसाल शब्द। तो आम के अन्य पर्यायवाची क्या क्या हो सकते हैं? कि आम्र भी होता है, ठीक है, आम्र भी होता है और आपका पिक बंधु भी होता है। क्या होता है? पिक बंधु भी होता है और आपका अमृत फल भी होता है, अमृत फल भी होता है, अम्ब भी होता है, ठीक है, फल श्रेष्ठ भी होता है, फल श्रेष्ठ भी होता है और यहाँ पे अगर बात करें मधुर राव भी होता है, ठीक है। तो इनको भी नोट कर लेना, ये आम के पर्यायवाची हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बल्लीय शब्द का अर्थ है, तो बल्लीय शब्द का अर्थ चिन्हित करना है इनमें से कौन सा है। देखिए बल्लीय अर्थ की यहाँ पे अगर बात करें तो बल्लीय शब्द का जो सार्थक अर्थ के अगर यहाँ पे अगर होगा तो वो होगा आपका यहाँ पर गोलाकार घेरा, ठीक है। क्या होगा? गोलाकार घेरा, ठीक है। देखिए जितने भी क्वेश्चन है सारे मोस्ट हैं, इनको नोट करते चलना। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, संगीत द्वारा व्यक्ति का प्रभावित होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बताना है संगीत द्वारा व्यक्ति का क्या प्रभावित होता है। देखिए संगीत द्वारा अगर बात की जाए तो संगीत द्वारा जो व्यक्ति का होता है वो आचरण प्रभावित होता है, ठीक है। क्या होता है यहाँ पर अगर बात करें ऑप्शन के अनुसार तो संगीत द्वारा व्यक्ति का आचरण प्रभावित होता है, ठीक है। और ये स्टेनोग्राफर्स UPSSSC के एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत में निर्धनता निर्मूलन कार्य यहाँ पर बताना है गति से नहीं हो सका, तो यहाँ पर क्या आएगा? देखिए यहाँ पर अगर बात करें ऑप्शन के अनुसार यानी कि प्रशंसनीय आएगा, संस्तुति आएगा, स्तुति आएगा, अनुशंसनीय आएगा। देखिए यहाँ पर अगर बात करें भारत में निर्धनता निर्मूलन का कार्य, तो यहाँ पर अगर ऑप्शन के अनुसार बात करें तो यहाँ पर प्रशंसनीय गति से नहीं हो रहा हो सका, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा आपका? प्रशंसनीय यहाँ पर आपका आएगा, यानी कि प्रशंसनीय गति से नहीं हो सका है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गांधी जी का राम राज्य का स्वप्न आज तक, तो यहाँ पर बताना है नहीं हुआ है। तो यहाँ पर अगर बात करें गांधी जी का राम राज्य स्वप्न आज तक साकार नहीं हुआ है, ठीक है। क्या हुआ है? साकार नहीं हुआ है, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय हिंदी कवि सम्मेलन का यहाँ पर बताना स्वयं में बड़ा काम है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करें अंतर्राष्ट्रीय हिंदी सम्मेलन कवि सम्मेलन का, यानी कि यहाँ पर तो क्या आएगा, यानी कि प्रयोजन, आयोजन, आरक्षण या संगठन। तो यहाँ पर अगर बात करें ऑप्शन के अनुसार, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय कवि हिंदी सम्मेलन यानी कि सम्मेलन का आयोजन स्वयं में बड़ा काम है, तो यहाँ पर आएगा आपका आयोजन, ठीक है। तो यहाँ पर आयोजन आपका ऑप्शन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वायुयान के उतार चढ़ाव से यात्री घबरा गए, पर चालक ने उन्हें यहाँ पर बताना है क्या, तो यहाँ पर क्या बताना है ऑप्शन में क्या आएगा। देखिए वायुयान के उतार चढ़ाव में यात्री घबरा गए, पर चालक ने उन्हें, यानी कि चालक ने उन्हें क्या किया, आश्वस्त किया। क्या किया, आश्वस्त किया, यानी कि आप उनको आश्वस्त किया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित प्रत्येक चार विकल्पों में से बेमेल शब्द को चिन्हित कीजिए। तो यहाँ से बताना है कौन सा इनमें अलग है, ठीक है, यानी कि समस्या, खेद, जटिलता, कठिनाई। देखिए यहाँ पे अगर बात करें तो कठिनाई, समस्या, कठिनाई, जटिलता, अगर इन तीनों शब्दों को देखें, ठीक है, तो ये क्या है, समस्या, कठिनाई, जटिलता, ये क्या कर रहे हैं, किसी भी परेशानियों को दर्शाते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, परेशानियों को दर्शाते हैं ये तीनों शब्द। लेकिन यहाँ पे खेद की बात करें तो खेद क्या होता है, किसी कार्य के संपन्न यानी कि पूरा ना हो या कोई दुख हो तो वहाँ पर हम खेद जताते हैं, ठीक है। तो खेद इसमें आपका बेमेल शब्द है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित, देखिए आज के टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। कल इसमें मैं आपको जो मोस्ट इंपोर्टेंट है वो करा दूंगा। तो यहाँ पर मैं आपके लिए केवल मोस्ट मोस्ट जो पूछे गए हैं वही कराता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करें निम्नलिखित में से प्रत्येक चार विकल्पों में से बेमेल शब्द को चिन्हित कीजिए। तो यहाँ पर बताना है जो इनमें सबसे अलग है। देखिए यहाँ पर कौन सा इनमें अलग है वो हमें यहाँ पर बताना है। देखिए यहाँ पर अगर बात करें घर, प्रियजन, परिवार, बच्चे, तो यहाँ पर अगर देखेंगे प्रियजन, परिवार, बच्चे, अगर घर को यहाँ पर छोड़ दें तो घर, ठीक है। देखिए घर और यहाँ पे अगर देखें प्रियजन, परिवार, बच्चे, तो ये क्या है, तीनों एक से हैं, ठीक है। वो किस प्रकार हैं, देखिए क्योंकि ये रिश्तों को दर्शाते हैं, ठीक है। प्रियजन, परिवार, बच्चे किसे दर्शा रहे हैं? रिश्तों को दर्शा रहे हैं, ठीक है, तो रिश्तों को दर्शा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे घर जो होता है हमारा वो सारा मूलभूत सुविधाओं के अंतर्गत आता है, यानी कि उसमें सारी सुविधाएं होती है, ठीक है। तो यहाँ पर घर ऑप्शन आपका अलग हो जाएगा। तो आज के टॉपिक में इतना ही। कल मैं इसमें आपको जो क्वेश्चन बनेंगे वो इसमें कल आपको आगे करा दूंगा, ठीक है। जो पूछे गए हैं वही आपको कराऊंगा और इसी टाइप पर आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना, पिछली क्लास नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। चलिए फिर मिलते हैं कल नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।